दोस्तों आज की इस वीडियो पे हम TRX के ऊपर बात करने वाले हैं, ट्रॉन कॉइन के ऊपर यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। बेसिकली अगर हम यहाँ पे देखें तो ट्रॉन में काफ़ी ज़्यादा हमें शोर देखने को मिल रही है। इसमें कई सारे न्यूज है जो आने वाले टाइम पे इसमें इफेक्ट देखने को मिल सकता है। इसकी स्टेबल कॉइन की भी कई सारे न्यूज है और ट्रॉन की एक स्टेबल कॉइन हमें देखने को मिल रही है USDD। तो इसके ऊपर यहाँ पर बात करेंगे। बेसिकली इसके मैकेनिज्म क्या है, क्या ये भी लूना की तरह क्रैश हो सकती है, क्योंकि इसकी जो मैकेनिज्म है वो लगभग लूना की तरह है। तो ये हम यहाँ पर आगे बात करेंगे। मेक श्योर कि वीडियो को आप पूरा देखो। नीचे आपको डिस्क्रिप्शन पे टेलीग्राम की लिंक होगी, उसे आप वहाँ पर ज्वाइन करो, जहाँ पे मार्केट के अपडेट हो, कॉल्स हो, Kucoin जैम टोकन हो, इसके बारे में मैं यहाँ पर अपडेट करता हूँ। तो अभी फ़िलहाल अगर हम ट्रोन के ऊपर बात करें तो ट्रोन लगभग यहाँ पर अगर आप देखोगे तो टॉप 15 प्रोजेक्ट के अंडर पे यहाँ पे आ चुकी है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो वीकली 20% का गेन देखने को मिल रहा है, जबकि अदर आप जितने भी यहाँ पर ऑल्ट कॉइन है उसमें अगर आप देखोगे तो वीकली में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस आपको ट्रॉन पे देखने को मिलेगा। अगर ट्रॉन की हम मार्केट कैप के बारे में बात करें तो 7.9 बिलियन डॉलर का मार्केट कैप है और अगर आप टोटल सप्लाई देखोगे 94 बिलियन का सप्लाई है। सबसे इंपॉर्टेंट मैक्सिमम सप्लाई यहाँ पर दी हुई नहीं है, जो कि लूना पर भी हमें ऐसा देखने को मिल रहा था। यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज क्या है ये यहाँ पर हम बात करते हैं। तो Tron DeFi surge on Terra inspired stable coin Luna. तो जैसा कि हमें पता है कि लूना और यूएसटी आपस में एक बैकअप करके एक कॉइन लॉन्च हुई थी। जस्ट लाइक आप लूना को यहाँ पर ले सकते हो कि लूना और यूएसटी में आपस में बेक थी। लूना की जो स्टेबल कॉइन थी वो यूएसटी थी, लेकिन अभी कुछ टाइम पहले जिस तरह से हमें इसके प्रोजेक्ट में क्रैश देखने को मिला है, कुछ ऐसे लूपहोल्स होते हैं जिसमें फ़ायदा उठाया जाता है। और लूना में अगर हम देखें तो काफ़ी बड़ा हमें क्रैश देखने को मिला है। काफ़ी सारे लोग यहाँ पे अगर हम बात करें तो काफ़ी सारे लोगों के फंड यहाँ पे बर्बाद हो चुके हैं। तो ऐसे में लगभग से लगभग उसी इकोसिस्टम पे यहाँ पर ट्रॉन ने भी अपनी एक स्टेबल कॉइन यहाँ पर लाई है। थोड़ी सी यहाँ पर डिफरेंस है लूना से अगर हम बात करें, कुछ कुछ मामलों पे डिफरेंस है, तो वो भी यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर हम पहले न्यूज को अच्छे से समझ लेते हैं। Tron's DeFi ecosystem is soaring, it's now the third largest blockchain total value lock terms. तो ट्रॉन की जो इकोसिस्टम है, जो डेफी इकोसिस्टम है, वो थर्ड लार्जेस्ट यहाँ पे ब्लॉकचेन बन चुकी है। इथेरियम और बीएनबी के बाद ट्रॉन के ब्लॉकचेन का यहाँ पे नंबर हमें देखने को मिल रहा है। यहाँ पर अगर आप देखोगे the surge can likely be attributed to its new algorithm stable coin USDT। तो ट्रॉन ने लगभग 5 मई को अपनी एक स्टेबल कॉइन यहाँ पे लॉन्च की है USDT, which has balloon to 545 million dollar, मतलब 545 मिलियन डॉलर यहाँ पे इसने अभी तक मार्केट से उठाई है। और दूसरी अगर हम बात करें तो 30% का यील्ड यहाँ पे हमें दे रही है, रिस्क फ्री यहाँ पे बताया जा रहा है।
इसके बाद अगर हम बात करें तो Tron's USDT employs similar stable coin mechanism. तो जैसा कि मैं आपको बता रहा हूँ टेरा लूना के जिस तरह से स्टेबल कॉइन यूएसडी थी तो लगभग से लगभग उसी बेस पे यहाँ पर आप यूएसडीटी यहाँ पे देख सकते हो, जो कि ट्रॉन को यहाँ पर ट्रॉन के ब्लॉकचेन पे यहाँ पर बेस है और बिल्कुल उसी तरह से लिंक है जिस तरह से टेरा और आपस में यूएसडी यहाँ पर लिंक थी। यहाँ पर क्या होता था कि जब भी टेरा के जो सप्लाई है उसे वहाँ पे बर्न किया जाता था, मतलब लूना के जो सप्लाई है उसे यहाँ पर डिक्रीज किया जाता था, तो उस समय यूएसटी के जो कॉइन है उसे यहाँ पर मिंट की जाती थी। तो ठीक हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है ट्रॉन के सप्लाई को यहाँ पे डिक्रीज किया जा रहा है और यूएसडीटी के जो सप्लाई है उसमें वहाँ पे मिंट की जा रही है, ताकि आपस में एक दूसरे को यह बैलेंस करे। तो जस्टिन सन के कई सारे आपको ट्वीट्स देखने को मिलेंगे। We must have a stable coin that's not control by third party outside. Basically USDT के बारे में बात करें तो डिसेंट्रलाइज स्टेबल कॉइन है जो यूएसडी मतलब जो यूएसए डॉलर है उसे यहाँ पर एज सपोर्ट मतलब यूएसए डॉलर के वैल्यू के बराबर यहाँ पे वो रखेंगे। आप ऐसा समझ सकते हो लूना और यूएसटी के तरह यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी, जहाँ पर दोनों एक दूसरे को सपोर्ट करेगी। लेकिन यहाँ पे कुछ डिफरेंसेस के बारे में यहाँ पर बात करें तो जैसा कि लूना फाउंडर के तरफ से कई बार ट्वीट किए जाते थे कि उनके पास बिटकॉइन यहाँ पर रिजर्व में है, ताकि जब वो, ताकि वो लूना या फिर यूएसटी को आपस में बचाए रखे, जब भी उसमें कुछ क्रेश आए तो वो अब बिटकॉइन के थ्रू उसे वहाँ पर बैकअप कर सके। लेकिन यहाँ पे अगर आप देखोगे तो जस्टिन सन का ट्वीट ही यहाँ पर आप देख सकते हो, The USDT network will provide custody service for ten billion dollar worth of highly liquid asset. हम यहाँ पर इसके मतलब को समझे तो वहाँ पर जस्टिन सन जो है वो यहाँ पर ट्रॉन रिजर्व जो डाउ है उस पर यहाँ पर टेन बिलियन डॉलर को यहाँ पे रिजर्व यहाँ पे रखने वाले हैं। तो ये एक थोड़ा सा एक अगर हम देखें तो लूना की तरफ से थोड़ा सी डिफरेंस है, क्योंकि वो वहाँ पर बिटकॉइन को एज ए एसेट के रूप में बता रही थी कि वो बिटकॉइन को एज ए एसेट में रिजर्व पे वहाँ पे रखें, लेकिन यहाँ पे टेन बिलियन जो डॉलर है वो यहाँ पर इसने ट्रॉन रिजर्व डाउ पे यहाँ पर एज ए रिजर्व यहाँ पे रखें। तो ये थोड़ा सा मैकेनिज्म थोड़ा सा डिफरेंस यहाँ पे बनती है। बात अगर हम बात करें तो जैसे दोनों यहाँ पर जैसे USDD और TRX दोनों का एक दूसरे से भी यहाँ पर लिंक किया गया है, तो जाहिर सी बात है कि TRX के यहाँ पर जैसे TRX के सप्लाई यहाँ पर डिक्रीज होती है तो ये अलग USDT में थोड़ा सा आपको सप्लाई मिंट आपको देखने को मिलता है। तो दोनों आपस में अब यहाँ पर लिंक रहेंगे और इस हिसाब से अगर हम देखें तो TRX में आपको लगभग कई टाइम इस तरह के आपको बर्निंग मैकेनिज्म आपको देखने को मिलेंगे ता, ताकि USDT को फिलहाल यहाँ पे मिंट किया जा सके। USDD की अगर मार्केट कैप आप देखोगे तो 543 मिलियन डॉलर का है, जो कि काफ़ी कम है। और इस हिसाब से अगर हम अब आगे के बारे में बात करें और इसके फ्यूचर के बारे में बात करें तो अगर आपको लूना के बारे में पता होगा कि लूना जब भी यहाँ पर जब इसके शुरुआती स्टेज थे, जब इसके इनिशियल स्टेज थे, तो उस समय लूना काफ़ी ज़्यादा पंप हमें देखने को मिल रहा था, काफ़ी बड़ी पंप हमें लूना में देखने को मिली। तो सेम लाइक मैं समझता हूं कि अगर ट्विटर अकाउंट पे जाओगे तो TRX और USDT के इतने सारे अभी फ़िलहाल न्यूज़ भरे पड़े हैं जिसका असर आपको देखने को मिल सकता है, TRX के प्राइस में आपको पंपिंग देखने को मिल सकती है। तो फंडामेंटली दोस्तों अगर हम यहाँ पर समझने की कोशिश करें तो TRX में अभी फ़िलहाल काफ़ी सारे न्यूज़ है जो अच्छी इफेक्ट यहाँ पे कर सकती है। लेकिन अगर हम अभी टेरा लूना के अभी जो क्रैश हमें देखने को मिला है जिसमें काफ़ी सारे लोग बर्बाद हुए, तो ऐसे में इसके थ्रू अगर हम यहाँ पर समझने की कोशिश करें तो जब भी कोई प्रोजेक्ट इनिशियल स्टेज पे आती है तो अच्छा खासा पंप करती है। TRX या फिर जस्टिन सन के बारे में बात करें तो जब भी कोई चीज़ न्यू प्रोजेक्ट ट्रेंड पे होती है, जैसे कि पहले हम हमने यहाँ पे देखा था कि जो लॉन्च पैड थे वो काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में थे, तो उसने अपना लॉन्च पैड भी यहाँ पे लाया। इस तरह से कई सारे प्रोजेक्ट अपने जब भी कोई प्रोजेक्ट ट्रेंड पे चलती है तो वो अपने प्रोजेक्ट को यहाँ पे लाता है। ठीक इसी तरह से जस्टिन सन ने भी यहाँ पर अपने इस ट्रेंडिंग प्रोजेक्ट के ऊपर ये प्रोजेक्ट यहाँ पर लाई है। लूना काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में थी, लेकिन अभी यहाँ पर इसके जो क्रैश हुए उससे हमें समझने को मिलता है कि इस तरह के प्रोजेक्ट में काफ़ी सारे लूप होल्स होते हैं जहां पर हमें फिर से किसी तरह का क्रैश हमें देखने को मिल सकता है। साथ में जस्टिन सन के बारे में बात करें तो एक्चुअली में देखें तो कई सारे लोग उसे जान पर्सनैलिटी है, लेकिन अगर हम बात करें तो उसकी जो नाम है क्रिप्टो मार्केट में कुछ खास भी हमें यहाँ पर देखने को नहीं मिलते, क्योंकि पंप एंड डंप में भी काफ़ी ज़्यादा उसके अगर हम आलोचनाएँ उसकी हो चुकी है। तो ऐसे में अगर हम यहाँ पर समझें तो शॉर्ट टर्म विजन के हिसाब से प्रोजेक्ट में अब मुझे लगता है कि अच्छी खासी पंप आपको देखने को मिल सकती है। जैसे जैसे कुछ न्यूज आपको देखने को मिलेगा TRX में आपको पंपिंग यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो विजन के हिसाब से मैं समझता हूँ अच्छी बाइंग जोन यहाँ पे बन सकती है। टेक्निकली भी अगर आप यहाँ पे देखोगे तो जो इसके रेसिस्टेंस है वो यहाँ पर ब्रेकआउट हमें देखने को मिल रहे हैं। अभी फ़िलहाल इसके खास रेसिस्टेंस है जो कि बनती है 0.083 पे, और जैसे ये रेसिस्टेंस यहाँ पे ब्रेक ब्रेकआउट यहाँ पे होता है तो काफ़ी ज़्यादा चांस बनेगा 0.085 यहाँ पे ब्रेकआउट होता है तो काफ़ी ज़्यादा चांस बनेगा कि लगभग आपको 0.92 डॉलर पे देखने को मिले। इसके बाद और भी ज़्यादा पंप हो सकती है अगर इसके ऊपर यहाँ पर सपोर्ट बनाती है तो। तो मैं अपने बारे में बात करूँ तो मैं शॉर्ट टर्म विजन के हिसाब से ही यहाँ पर ट्रेड करूँगा, और अगर मुझे स्टेबल कॉइन रखने हैं तो मैं USDT ही प्रेफर करूँगा, USDD में प्रेफर नहीं करूँगा। हालांकि इसमें अभी इसकी मार्केट कैप काफ़ी कम है तो I think कि यहाँ पर और ज़्यादा ट्रैफिक हमें देखने को मिलेगी, but I am happy with USDT। मैं USDT यहाँ पे रखना चाहूँगा, टेथर में यहाँ पे रखना चाहूँगा, ना कि USDT मैं अभी फ़िलहाल यहाँ पे बाय करने वाला हूँ। तो शॉर्ट टर्म विजन के हिसाब से, एज ए प्रॉफिट के हिसाब से ट्रोन को चाहो तो आप बाय कर सकते हो, लेकिन थोड़ा स्टॉप लॉस भी आप यहाँ पे यूज करना। प्रोजेक्ट में बहुत सारे लोग यहाँ पे बिलीव नहीं करते हैं, हालांकि न्यूज़ काफ़ी सारे हैं तो पंपिंग में यहाँ पर एक्सेप्ट करता हूँ कि पंप आपको देखने को मिल सकता है। तो I hope दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। मिलता है अपने नेक्स्ट वीडियो में। अगर क्रिप्टो मार्केट के और भी आपको अपडेट चाहिए तो टेलीग्राम को आप जरूर ज्वाइन करना, साथ में आप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।